अस्सलाम वालेकुम हम लोग class_2nd की उर्दू शुरू किए हैं और हम लोगों ने इसमें चैप्टर नंबर टू पढ़ा था कल की वीडियो में और आज हम लोगों को इसी की एक्सरसाइज पढ़ना है। देखिए, हम लोगों ने चैप्टर नंबर टू इसमें पढ़ा था। देखिए, ये चैप्टर नंबर टू में सबक नंबर दो में हम लोगों ने मदीना मुनव्वरा के बारे में पढ़ा था कि वहाँ के लोग कैसे होते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ पर कितना वक्त बिताया और वहाँ क्या-क्या मतलब उसकी कारोबार की क्या-क्या वो है तरक्की, वो सब हम लोगों ने कल पढ़ा था। इसी के ज़रिए से हम लोग इसकी एक्सरसाइज करेंगे। देखिए, पहले हम लोग ये देख लेते, पढ़िए और याद कीजिए। वतन मतलब पैदा होने की जगह, तमन्ना मतलब ख्वाहिश, आओ भगत मतलब इस्तेकबाल, रोज़ा मतलब मुबारक कब्र। ये अल्फाज माने मतलब वर्ड मीनिंग है। इसको हम मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया था, आप लोग एक बार फिर से इसको अपनी नोटबुक में उतार लीजिए और अगर आप लोगों को ये याद हो जाएगी तो आप लोगों को उर्दू समझने में बहुत आसानी होगी। चलिए और एक्सरसाइज इसकी देख लेते हैं कि क्या है। देखिए, सवालात के जवाबात दीजिए, मतलब कि जो हम लोगों ने पढ़ा था पीछे के सबक में उसका जो क्वेश्चन है उसी के ज़रिए से हम लोगों को आंसर देना है। तो हमें है पहला क्वेश्चन क्या है, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ पैदा हुए? तो हम लोगों ने पढ़ा था कि मक्का मुअज़्ज़मा में पैदा हुए थे। तो यहाँ पर लिख देंगे हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुअज़्ज़मा में पैदा हुए, पैदा हुए। फिर दूसरा क्वेश्चन है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने वतन, वतन में कितने साल रहे? मतलब कि उनकी जो वतन थी, जो जाए पैदाइश थी, जो जन्मभूमि थी, वो मक्का मुअज़्ज़मा थी। तो मक्का मुअज़्ज़मा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने साल रहे? हम लोगों ने पीछे पढ़ा था कि fifty three, fifty three years आप लोगों, आप वहाँ पर थे। तो आप अपने वतन में, अपने वतन में तिरपन साल, तिरपन साल रहे। आप अपने वतन में तिरपन साल रहे। फिर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा कौन से शहर में है? आपकी जो लास्ट जो ज़िंदगी थी वो कहाँ पर थी? मदीना मुनव्वरा में थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा भी वही जगह बना। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मदीना शरीफ में, शरीफ में है। देखिए मदीना शरीफ में है। फिर मदीने वालों के अखलाक कैसे होते हैं? तो हम लोगों ने पढ़ा था कि मदीने वालों के अखलाक बहुत अच्छे होते हैं और मिजाज के नर्म होते हैं वो लोग। देखिए मदीने वाले मदीने वालों के अखलाक अच्छे होते हैं, अच्छे होते हैं और मिजाज के, और मिजाज के नर्म होते हैं, नर्म होते हैं। देखिए, मदीने वालों के अखलाक अच्छे होते हैं और मिजाज के नर्म होते हैं। फिर है कि अलिफ और बे हिस्सों में से फिक्रे मिलाकर जुमले बनाइए, मतलब कि सेंटेंस को कंप्लीट करना है ए और बी को देखकर। देखिए, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुअज़्ज़मा में पैदा हुए, तो हम लोग फोर्थ नंबर पे इसको मिला देंगे। फिर पैदाइश से तिरपन साल तक आप मक्का मुअज़्ज़मा में रहे, फर्स्ट में मिला देंगे। फिर मदीना के लोग साहिब अखलाक और नर्म मिजाज होते हैं, तो थ्री नंबर में मिला देंगे। फिर मदीने में दुनिया भर का सामान अच्छा और सस्ता मिलता है, तो नंबर टू में मिला देंगे इसको। ठीक है। फिर है इस सबक में मक्का, मदीना, रसूल, खजूर वगैरह अल्फाज आए हैं, ये सब इस्म है। तो इस्म वो कलमा है जो किसी शख्स, चीज या जगह का नाम हो, मतलब कोई शख्स का नाम हो, कोई जगह, जिसको नाउन बोलते हैं उसको हम लोग इस्म बोलते हैं। तो इसी वजह से हम लोग यहाँ पर इस्म आठ लिख देंगे। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर मक्का लिख दे रहे हैं, फिर मदीना लिख देंगे, उसके बाद रसूल लिख देंगे, फिर खजूर लिख देंगे, ये सब तो दिया है यहाँ पर। फिर बकरी यहाँ पर लिख देंगे, बकरी। फिर यहाँ पर हम लोग लिख देंगे गुठली लिख देंगे, गुठली भी एक नाम है। उसके बाद हम लोग यहाँ पर लिख देंगे दुकान लिख देंगे, दुकान भी इसमें है, और फिर मुसलमान भी इसमें है। ये सब हम लोग लिख देंगे। देखो हम लोगों ने आर्ट इसमें इसमें लिख दिया है। आप लोग इसको अपनी नोटबुक में उतार लीजिए और आप लोगों को जो भी डाउट होगा वो कमेंट में बताइएगा, मैं उसको ज़रूर सॉल्व कर दूंगी। और इसी तरीके से आप लोग उर्दू पढ़ते रहिए। और हम लोग कल की वीडियो में चैप्टर नंबर थ्री स्टार्ट करेंगे। आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।